Good morning 9th class. Last video जो हमने टेक्टोनिक प्लेट्स पर डिस्कस किया था, आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। ये आपके geography chapter number 2 the physical divisions of India का एक पार्ट है। सो, अब आज हम देखते हैं, क्योंकि हम देख चुके हैं कि कौन-कौन से स्ट्रक्चर होते हैं और वो किस स्ट्रक्चर किस तरीके से आपको दिखाई देते हैं, just like as mountains, plains, वो सारे, अ, इसमें होते हैं। देखिए, आप प्लेन एरियाज़ में अपने प्लेन को मैदान देखे होंगे, माउंटेन एरियाज़ में आपने स्लोप्स खूब अच्छे से देखे होंगे, वैलीज़ खूब अच्छे से देखी होंगी अगर आप वहाँ गए हैं। डेजर्ट एरिया गए हैं तो आपने डेजर्ट में काफ़ी सारा सैंड और वो सारा एरिया देखा होगा। सो इसी तरीके से आज हम, अ, डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि हमारा चैप्टर है physical divisions of India. तो आज इंडिया के physical divisions को हम आज डिस्कस करने वाले हैं। इंडिया में को हम, क्योंकि इंडिया एक वेस्ट कंट्री है, सो फिजिकली हम इसको, अ, 6 पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, जो कि, अ, द ग्रेट माउंटेन्स है, जो कि हमारा Himalayan mountains है, इसके बाद नॉर्दर्न प्लेन्स है, पेनिनसुलर प्लेट्यूज थर्ड पोजीशन पर आएगा, फोर्थ कोस्टल प्लेन्स रहेंगे, and the six great Indian desert होगा, and the last one sixth position पर आइलैंड्स रहेंगे। हम वन बाय वन सबको डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले जैसे कि आपको, अ, सामने दिखाई दे रहा होगा, अ, द Himalayan mountains आपको मिल रहा है। सो, आज हम द Himalayan mountains को डिस्कस करने वाले हैं। So, uh, let us start. So students, Himalayan mountains जैसे कि आपको बताया भी था कि टेक्टोनिक प्लेट्स की, अ, कन्वर्जेंट बाउंड्रीज़ की वजह से एक दूसरे के साथ वो स्टक करते हैं और स्टक करने के बाद वो, अ, एक प्लेट दूसरी प्लेट के अंदर चली जाती है, जैसे कि हमारा यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के साथ हुआ था। सो उसी, अ, टाइम पीरियड में और उसका रिज़ल्ट हमारे सामने आया Himalayan माउंटेन के रूप में। तो Himalayan माउंटेन को हम डिस्कस कर रहे हैं। Himalayan माउंटेन जो है, जैसे कि अभी आपको बताया था, यंग फोल्ड माउंटेन है, क्योंकि ये ज़्यादा पुराने नहीं हैं। अगर कंपेयर करें तो ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स जो हैं, just like as Aravallis, old fold mountains हैं, इनकी फॉर्मेशन अभी कुछ हज़ार साल पहले ही हुई है। सो ये न्यू फोल्ड माउंटेन्स या यंग फोल्ड माउंटेन्स के नाम से जानते हैं। ये आपका कश्मीर से स्टार्ट होकर और आसाम तक ये स्प्रेड आउट है। आप मैप में आप देख सकते हैं। सो कश्मीर टू आसाम तक ये पूरा स्प्रेड आउट है। और इसकी जो फॉर्मेशन है that is just like as an arc, वो बिल्कुल एक आर्क की पोजीशन बनाता है। हम इसकी बात कर रहे हैं कि इसकी लेंथ और इसकी विड्थ की अगर हम बात करें, सो वेस्ट टू ईस्ट इसकी जो विड्थ होगी वो 2400 किलोमीटर्स होगी। दैट मीन्स यहाँ से यहाँ तक अगर इसको मेज़र किया जाए, सो ये टोटल जो लेंथ होगी ये आपकी 2400 किलोमीटर होगी। और अगर हम विड्थ की बात कर रहे हैं, सो चूँकि ये कश्मीर में थोड़ा सा ज़्यादा वाइड है और आपका आसाम की तरफ जाते हुए थोड़ा नैरो होता जाता है, सो यहाँ पर ये 400 50 एंड यहाँ पर इसकी जो लेंथ होगी वो 150 किलोमीटर होगी। लेंथ 2400 किलोमीटर ये पूरा स्प्रेड आउट रहेगा। तो इस तरीके से हमने देखा कि इसकी जो लेंथ है वो कश्मीर से लेकर और आसाम तक ये टोटल 400 सॉरी टू two four zero zero twenty four hundred kilometres इसकी लेंथ है और इसकी विड्थ अलग अलग है, डिफरेंट है, अलग अलग इसमें मिलती है, जो कि अप्रोक्सीमेट 450 जम्मू कश्मीर एरियाज़ में और नैरो होते होते 150 किलोमीटर्स अप्रोक्सीमेट आसाम में हमें मिलती है। हम बात करते हैं इसके पार्ट्स की या इसके डिविजन्स की। जो हिमालय को हम थ्री डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। सो ये आपका फर्स्ट वन आपका हिमाद्री होगा, जो कि ग्रेट और इनर हिमालय है, जो कि आपके आउटर साइड में होगा, सॉरी अपर साइड में होगा। इसके बाद हिमाचल जो कि मिडिल साइड में होगा, and the last one Shivalik जो सबका आपका फुट हिल्स की तरफ वाला एरियाज होगा। जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा होगा, ग्रेट और इनर हिमालय, दैट मीन्स ये आपका हाईएस्ट पार्ट है, मिडिल हिमालय मिडिल है, और ये आपका लोअर पार्ट है हिमालय का, जैसे कि आप यहाँ पर समझ पा रहे हैं। सो स्टूडेंट्स, आपको हिमालय की पूरा इंट्रोडक्शन एज आई होप मिल गया होगा। अब नेक्स्ट स्टेप जो हमारा रहेगा वो हमारा रहेगा, हम हिमालय के अलग-अलग पार्ट्स को यहाँ पर अब स्टडी करेंगे, जो कि फर्स्ट वन आपका हिमाद्री, सेकंड हिमाचल और थर्ड शिवालिक्स है। सो अभी तक आपने आई होप यहाँ तक आपको कोई भी प्रॉब्लम रही नहीं रही होगी और आपने अच्छे से इसको समझ लिया होगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम रही है so you can message me और कॉल मी और my general number. Till then stay at home. Thank you.